हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के बीच में एक महत्वपूर्ण वीडियो लाया हूँ। यह वीडियो एग्रीकल्चर से संबंधित है, तो मैं यह चाहूँगा कि आप यह वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग अनार के बारे में देखने वाले हैं और यह जो है Nem Raj Sunda बुक के जो है, जो हिंदी बुक है उससे संबंधित है। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए।
अनार, अनार का वैज्ञानिक नाम है पूनिका ग्रेनेटम है। कुल क्या है? पुनिकेसी है। उत्पत्ति स्थान ईरान है। फल प्रकार ब्लास्ट प्रकार का है और खाने वाला भाग क्या है? जूसी सीड कॉट है या जिसको एरिल कहते हैं। अनार उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। भारत में महाराष्ट्र राज्य अनार उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। अनार जो होता है अन्य फलदार पौधे के मुकाबले सूखा सहनशील पौधा है और अधिक गर्मी एवं शुष्क क्षेत्रों में प्रयुक्त है और फल पकते समय शुष्क जलवायु व उच्च तापमान से फलों में मिठास बढ़ती है। अनार का जूस जो होता है कुष्ठ रोगियों के लिए लाभदायक है और जंगली अनार दाड़ू कहलाता है। अनार की भगवा या फिर सिंदूरी किस्म जो है उत्पादन सबसे अधिक होता है। अनार का प्रवर्धन जो होता है कठोर काष्ठ कलम, हार्डवुड कटिंग या एयर लेयरिंग द्वारा किया जाता है और जुलाई अगस्त रोपण के लिए उपयुक्त समय है। और राजस्थान में अनार की खेती बाड़मेर, जोधपुर, जालौर, भीलवाड़ा, चित्तौड़, सवाई माधोपुर आदि जिलों में की जाती है। अनार की कम पानी की मात्रा के कारण जो होता है राजस्थान में मृग बहार जो है उपयुक्त है। तो अनार का उत्पत्ति स्थान क्या है? ईरान है। और ये जो है विश्व में इस अनार उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो पहला है। और भारत में सबसे ज़्यादा कौन सा राज्य उगाता है? तो महाराष्ट्र है, उत्पादित करता है। और अनार का जूस किसके लिए लाभदायक है? तो कुष्ठ रोगियों के लिए लाभदायक है। और किस प्रकार का प्रवर्धन अनार में होता है? तो कठोर काष्ठ कलम यानी कि हार्डवुड कटिंग या फिर एयर लेयरिंग द्वारा होता है। और जुलाई अगस्त होता है रोपण का उपयुक्त समय है। अब बहार आता है तो इसमें पहला आता है अम्बे बहार। और फूल आने का समय क्या है? जनवरी फरवरी। तुड़ाई का समय क्या है? जुलाई अगस्त। और विशेषता क्या है इसकी? अधिक उपज मिलती है। इसको हम लोग जायद की भी एक हिसाब से कह सकते हैं। जिस प्रकार जायद का समय जो सीज़न होता है वही होता है याद करने के लिए। और मृग बहार दूसरा आता है जून जुलाई। और तुड़ाई का समय नवंबर से जनवरी होता है। और पानी की कमी वाले क्षेत्रों में उपयुक्त व कीट बीमारियों का प्रकोप ज़्यादा रहता है इसमें, मृग बहार में। अब हस्त बहार आता है तो सितंबर अक्टूबर फूल आने का समय है और तुड़ाई का समय फरवरी मार्च है। और विशेषता क्या है? फल जो है उच्च गुणवत्ता वाले होते हैं। तो अम्बे बहार में जनवरी फरवरी, मृग बहार जून जुलाई और हस्त बहार सितंबर अक्टूबर। हस्त बहार में क्या होता है? उच्च गुणवत्ता वाले फल, अम्बे बहार में अधिक उपज और मृग बहार में पानी की कमी वाले क्षेत्रों में जो होता है उपयुक्त कीट बीमारियों का प्रकोप ज़्यादा रहता है। अब अनार की किस्में, तो इसमें आता है जालौर सीडलेस। इसकी विशेषता क्या है? तो सामान्यतः राजस्थान में उगाई जाती हैं और सूखा सहनशील है तथा क्षारीय भूमि में उपयुक्त है। तो जालौर सीडलेस में क्या है? राजस्थान में उगाई जाती है और यह सूखा सहनशील भी है और क्षारीय भूमि के लिए उपयुक्त भी है। अगला है गणेश, जो कि महाराष्ट्र में प्रचलित है, आलंदी किस्म से चयनित की गई है। अब कंधारी आता है, विदेशी किस्म है, हिमाचल प्रदेश में उगाई जाती है। अरकता आता है, प्रोसेसिंग व निर्यात के लिए उपयुक्त किस्म है। मृदुला आता है, इसके फल जो होता है गहरे लाल होते हैं और यह गुल ए शाह रेड का जो है संकर है। और रूबी, यह आई I H R Bangalore द्वारा जो था विकसित संकर किस्म है।
और डोलका यह गुजरात में प्रचलित किस्म है। और जोधपुर रेड राजस्थान की सूखा सहनशील किस्म है, लेकिन फल फटने की समस्या से ग्रस्त है। पेपर सेल नरम बीज वाली किस्म है। और भगवा या जिसको सिंदूरी भी कहते हैं, तो इसका रंग ये जो है चमकीला लाल रंग का होता है और इसलिए इसे सिंदूरी भी कहते हैं। निर्यात के लिए उपयुक्त है, भंडारण क्षमता इसमें अच्छी होती है, देरी से पकने वाली है और अधिक उत्पादन देने वाली तथा रोग व्याधि के से जो होता है रोधी किस्म है। और यह महाराष्ट्र व राजस्थान में सबसे अधिक उगाई जाने वाली किस्म है। अमली दाना अमली दाना जो है गणेश और नन्हा का संकर उसे विकसित जो है नई किस्म है। अब अनार के कीट, तो इसमें पहला आता है अनार की तितली, जिसको अनार बटरफ्लाई भी कहते हैं। यह वीराकोला आइसोकरेटस और जो है अनार की प्रमुख कीट है। नियंत्रण के लिए होता है फलों को जो होता है बटर पेपर से ढक दें और कार्बोरिल या dimethoate at the rate one M L per litre के हिसाब से छिड़काव करें। अब व्याधि या बीमारी, तो इसमें पहला आता है बैक्टीरियल ब्लाइट या झुलसा रोग। यह रोग जो होता है जंथोमोनास एक्सोनोपोडिस जीवाणु द्वारा होता है। और महाराष्ट्र में तेलिया रोग या नोडल ब्लाइट के नाम से जाना जाता है। अब दैहिक विकार क्या है, तो अनार में जो होता है फलों का फटना बोरान की कमी से होता है और शुष्क क्षेत्रों में इस रोग का प्रकोप ज़्यादा होता है। इसकी रोकथाम के लिए बोरान का छिड़काव करते हैं। और प्रतिरोधी किस्म कौन सा है, कांधारी, आलंदनी, बेदाना है।
तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।